वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of Study For Civil Services। दोस्तों, UPPSC RO ARO के एग्ज़ाम के लिए हम पीवाईक्यू क्वेश्चंस देख रहे हैं। 2023 की नई वाली वैकेंसी आ चुकी है, तो यहाँ पर हमने तैयारी स्टार्ट कर दी है और यहाँ सबसे पहले हम Previous Year Questions को सॉल्व कर रहे हैं और वो भी सब्जेक्ट वाइज। तो हमने कुछ सब्जेक्ट्स कंप्लीट कर लिए हैं, जैसे हमने उत्तर प्रदेश का सामान्य अध्ययन पढ़ लिया, उसके बाद हमने अर्थव्यवस्था को पढ़ा था, फिर पर्यावरण के प्रश्न देखे और फिर हमने भूगोल के प्रश्न स्टार्ट किया थे। तो भूगोल के काफ़ी सारे प्रश्न थे जो आज हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। लगभग पाँच से छः पार्ट्स इसके आ चुके हैं पहले। तो रोज़ हम कुछ कुछ प्रश्न पढ़ते हैं और ये प्रश्न आपको बहुत हेल्प करेंगे। अगर आपने ये सीरीज़ पूरी अच्छे से कंप्लीट कर ली तो हो सकता है कुछ प्रश्न इसी से ही आपके आ जाए, क्योंकि कुछ पीवाईक्यू आपके रिपीट होते हैं, ठीक है ना। तो हो सकता है इनमें से ही कुछ प्रश्न पूछ लें, क्योंकि ये पिछले वर्षों के प्रश्नों का कलेक्शन है जो आपको एक ही जगह पर सब्जेक्ट वाइज मिल जा रहा है। या फिर आप इसकी हेल्प तब भी ले सकते हैं जब आप सब्जेक्ट पढ़ना स्टार्ट करते हैं। पहले पीवाईक्यू पढ़ लीजिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पढ़ लीजिए, एग्जाम का पैटर्न देख लीजिए, एग्जाम का पैटर्न क्या है, क्योंकि हर एक एग्जाम का एक नेचर होता है और वो नेचर अगर आपने समझ लिया तो कट ऑफ क्लियर आप आराम से कर लेंगे और आपकी बहुत सारी मेहनत भी बचेगी। तो इसी को स्मार्ट स्टडी भी कहा जाता है कि आप सिलेबस पढ़ लें, उसके बाद आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देख लें, तो उसके आधार पर अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करें। चलिए, यहाँ पर हम आपका भी सहयोग कर रहे हैं और आप भी हमारा सहयोग करते रहें वीडियो को लाइक करके और कमेंट करके कि कैसा आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है, आपको ये वीडियोस कैसे लग रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये ज्योग्राफी का लास्ट पार्ट है, नेक्स्ट हम हिस्ट्री सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे, फिर पॉलिटी और ऐसे ही जितने भी सारे सब्जेक्ट हैं सारे कुछ कवर कर लेंगे। प्रश्न दिया गया है यहाँ पर जो, जोड़ी मिलान के लिए दिया गया है। एक तरफ लौह अयस्क के क्षेत्र हैं, दूसरी तरफ उत्पादक देश हैं। तो लॉरेन, लॉरेन में किस चीज़ का उत्पादन होता है? लॉरेन जो है ये लौह अयस्क क्षेत्र है और लौह अयस्क क्षेत्र लॉरेन है फ्रांस में। फिनलैंड की अवस्थिति यूके की है और किरुना स्वीडन का है और कोस्ता कजाकिस्तान का है। तो ये सब देशों से मिलान करने हैं। तो अगर आपको ये क्षेत्र पता है, जैसे कि भारत के जो केंद्र हैं वो तो अक्सर आप याद ही कर लेते हैं, लेकिन विश्व के भी याद करने हैं, क्योंकि अब आप देख रहे हैं वर्ल्ड मैपिंग से भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर फिर से सूची मिलान का दिया गया है। यहाँ पर एक तरफ ये दिए गए हैं उकाई परियोजना या फिर उकाई जलप्रपात भी है एक, एक तो ये कहाँ पर है, किस राज्य में अवस्थित है? उकाई है गुजरात का और पता, पतरातू, पतरातू है झारखंड का। पैंच, पैंच आपका पड़ जाएगा मध्य प्रदेश में और डभोल जो है ये मिल जाएगा आपको महाराष्ट्र में। तो ये आपको मिलान करना है। पैंच एक राष्ट्रीय उद्यान भी है और परियोजना भी चलती है।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? अब यहाँ पर चार कथन दिए गए हैं, तीन तो सही है, एक जो सही नहीं है वो हमें छांटना है। ओसाका को पूर्व का मैनचेस्टर कहा जाता है, ये सही कथन दिया गया है। दूसरा कथन गलत दिया गया है, जापान के सभी लोहा इस्पात उद्योग केंद्र दक्षिण तटीय क्षेत्रों में स्थित है, ये वाला गलत हो जाएगा। जापान का उत्तरी होन्शू क्षेत्र सूती वस्त्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, बिल्कुल सही है। और पूर्वी एशिया में जापान जलयान निर्माण उद्योग में अग्रणी है, तो ये भी कथन सही है। अब हो सकता है अगले साल या फिर आगे आने वाले वर्षों में कोई प्रश्न पूछे, उसमें इन्हीं में से कोई एक, एक पॉइंट लेके उसका प्रश्न बना दे, इसलिए पी वाई क्यू पढ़ना जरूरी होता है क्योंकि कुछ क्वेश्चंस रिपीट भी हो जाते हैं। अब अगला प्रश्न यहाँ पर फिर जोड़ी मिलान के लिए दिया गया है, एक तरफ उद्योग है, एक तरफ केंद्र है। तो ककनी नारा, ककनी राना में जूट का उद्योग है, विरुधनगर सूती वस्त्र से संबंधित है, चन्ना पटना इस यहाँ पर रेशम का उद्योग है और भदोही में कालीन का। ये वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोजेक्ट में भी आता है यूपी का भदोही कालीन निर्माण के लिए। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से स्थानों में कहाँ पर आर्द्र जलवायु का अनुभव होता है? अहमदाबाद, कोच्चि, लुधियाना, तेजपुर। तो यहाँ पर कोच्चि और तेजपुर ये दोनों सही हो जाएंगे, ये कूट सही है। कोच्चि और तेजपुर में आर्द्र जलवायु का आप अनुभव कर सकते हैं। निम्नलिखित में कहाँ तेल शोधक कारखाना नहीं है, इस पे पूरा वीडियो आ चुका है। यहाँ पर जब हमने तेल शोधक कारखाने पढ़े थे तो कोया, कोयाली पढ़ा था, नून माटी और बरौनी पढ़े थे, हटिया हमने कहीं नहीं पढ़ा, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत के दो शीर्षस्थ बॉक्साइट उत्पादक राज्य बताइए। मतलब जहाँ पर बॉक्साइट का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है, तो ये राज्य है गुजरात और ओडिशा। अगला प्रश्न है, इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये मुख्यालय नागपुर में अवस्थित है। कार्यान्वित किए जा रहे राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के उत्तर, दक्षिण तथा पूर्व पश्चिम गलियारे मिलते हैं। कहाँ पर मिलते हैं? ये झांसी में मिलते हैं। झांसी जंक्शन है एक, और ये उत्तर प्रदेश राज्य के अंतर्गत आता है। यहाँ पर ये आखिर जो राजमार्ग है, राष्ट्रीय राजमार्ग गलियारे, ये मिल जाते हैं। अगला प्रश्न है, यदि इंग्लैंड में एक क्रिकेट कमेंट्री 10 बजे पूर्वाह्न से शुरू होती है तो उसे भारत में भारतीय समय के अनुसार कितने बजे सुना जा सकता है? अब ये समय वाला जो टाइम जोन होते हैं उनसे प्रश्न पूछ लिया, तो इसका सही समय हो जाएगा साढ़े तीन बजे अपराह्न। अब यहाँ पर कमेंट्री 10 बजे पूर्वाह्न हो रही थी, यानी कि जीएमटी से ये जो समय है इसके अकॉर्डिंग आया था। ये आपको एक जो हमारी ग्रीनविच लाइन होती है या फिर एक और समय की लाइन होती है विश्व की, और जो भारत का मानक समय है, ठीक है, स्टैंडर्ड लाइन जो भारत की है मानक समय की, तो इसके ये हमारा जो है, ये हमारे टाइम जोन और विदेशों में या फिर अलग कोई देश देख ले, रूस में, हर देश के अलग-अलग टाइम जोन होते हैं, तो इससे कंपैरिजन करके कभी कभार प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो ये एक पूरा टॉपिक है जिसको अलग से आपका कवर करवा देंगे, जिसमें सारे टाइम जोन विश्व का और फिर भारत की अवस्थिति उसको आप क्लियर हो जाएगा। साढ़े पाँच घंटे का अंतर होता है, कहीं कहीं से साढ़े चार घंटे का भी अंतर होता है। तो ये मैप से ही होगा, एक बार मैप में आप देख लेंगे कि कहाँ से कहाँ किस तरफ बढ़ने पर टाइम घट रहा है और किस तरफ टाइम बढ़ने पर टाइम बढ़ रहा है।
तो इस प्रकार से आप आराम से इसको सॉल्व कर लेंगे। अब यहाँ पर अभी फ़िलहाल ये देख लीजिए कि साढ़े तीन बजे अपराह्न से हो जाएगा। यहाँ पर दस बजे से हिसाब भी लगा सकते हैं, अब साढ़े पाँच घंटे का, तो इसमें जोड़ना है, जैसे सुबह का दस बज रहा है, अब इसमें पाँच घंटे जोड़ दिए तो दस से ग्यारह, ग्यारह से बारह, बारह से तेरह, तेरह मतलब एक और एक से दो, दो से तीन, तो ये हो गए पाँच घंटे और प्लस आधा घंटा और थर्टी मिनट्स और, तो हो गया साढ़े पाँच घंटे। तो साढ़े पाँच घंटे बाद यहाँ पर आप सुन सकते हैं। अगला प्रश्न है, अफ्रीका में सर्वाधिक तांबा उत्पादक देश है कहाँ पर? सबसे ज़्यादा तांबा जाम्बिया में उत्पादित किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? बोलीविया में टिन है और ब्राज़ील से लौह अयस्क मिलता है, मैक्सिको चांदी के अच्छे भंडार हैं यहाँ पर, और पेरू सोरा, सोरा के लिए पेरू यहाँ पर प्रसिद्ध नहीं है, तो ये वाला गलत हो जाएगा। किस देश में बाजार आधारित लौह एवं इस्पात के कारखाने हैं? तो ये जापान सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, किस देश में उसके भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत वन से आच्छादित है? तो यहाँ पर अगर जो ये जो देश दिए हैं इनमें सबसे ज़्यादा जापान में है, तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। जापान में उसके भौगोलिक क्षेत्र का, क्योंकि क्षेत्रफल की दृष्टि से इतना बहुत बड़ा नहीं है, भारत तो कितना बड़ा है, चीन में भी अच्छी जनसंख्या है, बड़ा है, इंडोनेशिया भी बड़ा द्वीप है, लेकिन जापान भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से यहाँ पर वन ज़्यादा है, जितना क्षेत्रफल नहीं है उससे ज़्यादा यहाँ पर वन है। ठीक है, तो क्षेत्रफल से यहाँ पर तुलना की गई है। क्लियर है? तो यहाँ पर हमने सारे प्रश्न ज्योग्राफी के देख लिए पिछले वर्षों के, हमारा ये कंप्लीट हो गया है सब्जेक्ट। नेक्स्ट हम दूसरा सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे, हिस्ट्री पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप सभी चैनल के साथ जुड़े रहें। मोर अपडेट के लिए telegram ग्रुप ज्वाइन कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा Study For Civil Services की किसी भी पेड बैच से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट डिटेल दी गई है, इन नंबर्स पर आप कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। और study for civil services application भी लॉन्च हो चुका है और एप्लीकेशन पर Ro Aro 2023 का पूरा कोर्स डाल दिया गया है। स्टडी मटेरियल, वीडियो क्लासेस सारा कुछ यहीं पर है और टेस्ट सीरीज़ भी यहीं पर आएगी, तो इसको ज़रूर इंस्टॉल कर लें। प्ले स्टोर पर जाकर आपको study for civil services type करना है और वहाँ से आपको हमारा ग्रीन कलर का लोगो मिलेगा, उस पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। ऐप को यूज़ करना बहुत आसान है। इसके अलावा आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ से जाकर भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें, पढ़ाई करते रहें। Thank you for watching this video. Thank you so much.